हेलो बच्छों आप सभी का स्वागत है केरिया टेक अकैडमी में ठीक है जैसा कि हम लोग क्या पढ़ लाए थे बच्छों हम लोग ने सारी चीजे पढ़ ली थी ठीक है पिसली क्लास में हमारा राइटर हो गया है और इंप्रेस हो गया है तो आज से हम लोग पढ़ेंगे ल फैल पहला चीज़ दूसरा आपका क्या है यहां पर यहां पर सेर्च कर लिए लिब्रे ओफिस samen सका के ल कि ठीक है यह देखिए यह पूरी फाइल आपके फाइल open होगे ठीक है as calc लिखना ज़रूरी है अगर आप सिर्फ calc लिख देंगे न तो calculator open हो जाएगा यह देखिए computer calculator open हो गया ठीक तो इसलिए हम लोग open करने क्या करेंगे as calc window plus r as calc ठीक है अब आईए इसमें चीजे समझते हैं पहले कि इसको क्या बोलते हैं ये क्या होता है ये क्या होता है ये सारी चीजे कुछ है नॉर्मल ठीक है देखिए आपका ये जो वरकिंग एरिया है इसे हम लोग बोलते हैं शीट क्या बोलते हैं हम लोग शीट बोलते हैं ठीक है ठीक है हम लोग क्या बोलते हैं वर्किंग एरिया इन लिब्रे ओफिस कालक एज शीट ठीक है वर्किंग एरिया इन लिब्रे ओफिस कालक इज नोन आज शीट ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है इस प्रेड शीट इज है ठीक है इंज जूफिस इन इस प्र sentiments इस बच्प्ट इस एक है इस इस त इस आप इस के है है प्रिक है इसल इज आ इंटर सेक्शन ओफ रो एंड कॉलम्स ठीक है वर्किंग एरिया इन लिब्री आफिस कैल कि इस शीट यह पूरी शीट है इस प्रिट शीट किसका कलेक्शन है सेल का ये एक एक बॉक्स आपका क्या है सेल है और सेल क्या है सेल इंटर सेक्शन है रो एंड कॉलम्स जैसे ये वाला पार्ट ये कोना ये कोना ये चारो कोना मिला क्या बन रहा है आपका सेल बन रहा है ठीक है अगला है इसमें कि रो और क vertically but divided by horizontal line okay and denoted by नमबर ठीक है और कॉलम में क्या है कॉलम्स चेंज्ड होरिजॉंटली होरिजॉंटली बट बट डिवाइड़ बाई वर्टिकल लाइन एंड डिनोटेट बाई अल्फा बेट टीक है सबको समझ मारा की वर्किंग एरिया लिब्रे ओफिस कैल की शीट होती है यह स्प्रेट शीट या शीट जो भी है आपका ठीक है या इसको शीट ही माल नेते हैं टीक है इस शीट इसको अप शेल्स एंटरसेक्शन ओफ रोव और कॉलम रोट चेंग वर्टिकली बट डिवाइड बाई वर्टिकल लाइन अंडिनोट बाई अल्फाबेट देखिए यह यह रोव आपका ऊपर से नीचे बदल रहा है मदल वर्टिकली बदल रहा है टीक है तो जो डिवाइड है वो किस से डिवाइड है आपका वो डिवाइड है आपका यह होरिजॉन्टल लाइन से एक यह लाइन है एक यह एक यह ठीक है टीक यह वन टू थ्री फोर टीक और डिवाइड बाई होरिजॉन्टल लाइन इससे पहले वल्टिकल लाइन हो गया था व पूरा सेल बॉक्स और रो कितनी है दस रो आई है और कॉलम कितना है ए से जी तक ठीक है तो यह कॉलम हो गया कॉलम बदलता है आपका दाएं से बाएं लेफ्ट व्राइट और आपका रो बदलता है अप्टू डाउन ठीक है उपर से नीचे यहाँ तक कोई दिक्कत बच्चों ठीक है बाइड डिफॉल्ट ठीक है बाइड डिफॉल्ट आपका इसमें क्या हो जाएगा जूम परसेंटेजिज हाँ हाँ है एज हंड्रेट परसेंट है ठीक है कॉमा मैक्सिमम कितना है यहीं से दिख जाएगा इसको ड्रैग करेंगा हम लोग मैक्सिमम देख लेंगे जूम मैक्सिमम चार सो ठीक है और मिनिमम कितना है यह भी देख लेंगे हम लोग मिनिमम बीस ठीक है बच्चों और बाइडिफॉल्ट हंड्रेड तो मैक्सिमम है यहां पर मैक्सिमम चार सो परसेंट एंड मिनिममम ट्वंटी परसेंट ठीक है यहां पर हो गया मीनू कितने होते है भाई इनके भी मीनू एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और ग्यारा ठीक है बाई डिफॉल्ट बाई डिफॉल्ट बाई डिफॉल्ट इलेवन मिनू र in LibreOffice.Cal लीक है बाई डिफॉल्ट document name is untitled तेक है यहां तब कोई दिक्कत आपको पदल कि वर्किंग अरिया क्या कहते है लिब्र आफिस कैल्क तेक है वर्किंग अरिया लिब्र आफिस कैल्क में शीट होती है और collection of sheet की collection क्या होती है cell होती है cell का intersection row and column से बनता है row change vertically होती है पर horizontal line से divide और उसको numbers के द्वारा दिखाया जाता है ठीक है column आपका बदलता है horizontally पर वो डिवाइड होता है vertical line से और उसे alphabet के द्वारा क्या दर्साया जाता है जूम percentage आपका 100% होता है maximum आपका 400 और minimum 20% ठीक है 11 मिनू होते है लिब्रे आफिस कैल्क में और document का नाम होता है वो one untitled होता है ठीक है यह लिखवा दिये है यह हो गया है row हो गया है column हो गया है ठीक है there are two boxes there are two boxes in libreoffice calc after the toolbar one is known as one is known as name box and another age known as formula bar ठीक है दो box होते है एक आपका text box होता है name box होता है और एक आपका क्या होता है formula बार होता है ठीक है जैसे यह यह आपका name box है और यह आपका क्या है formula box या इसको तो काप में बोलेंगे input line ठीक है . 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 इन कैल्क एवरी सेल है जैस दे आर अब कैल्क में क्या है हर सेल का नाम है ठीक है नेम ओफ सेल इज अ इज अ कॉंबिनेशन ओफ कॉलम और रो ठीक है फोर एक्जाम्पल अब आपको कहा गया है कि जो भी कॉलम का नाम होगा वो रो सेल का नाम जो होगा वो कॉंबिनेशन होगा किसका रो और कॉलम का ठीक है जैसे मान लिजिए जैसे हमें इस सेल का नाम जानना है तो combination of column and row column G है और row क्या है 1 है तो इसका नाम क्या गया? G1 ठीक है? यहाँ पे हैं तो यह E है ठीक है यह क्या है आपका? E और यह आपका क्या है? 8 ठीक है जैसे कि यह E है और यह E है आपका और यह क्या है आपका? 8 तो इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा? E 8 हो जाएगा ठीक है बच्चों? तो इसी तरह यहाँ पे लिखा है देखिए there are two boxes in LibreOffice ठीक LibreOffice में दो box होते हैं ठीक है टूल बार के नीचे पहला होता है name box input line मतलब जो आप cell में लिखे हैं वो उसमें दिखेगा ठीक है? और हर cell का एक नाम होता है cell का नाम क्या होता है? combination of column and row जैसे की column का नाम A और row का नाम 1 A1 हो गया cell का नाम B20 B आपका किसका नाम हो गया? column का और 20 आपका पर रोका तो इस तरह हो गया ठीक है? यहां तो कोई दिक्कत अब देखे input line में जैसे इस पे क्लिक किया I2 पे यह I है और यह 2 है ठीक है? अब I2 में input line में देखे लिखा है working area in library office calculus known as sheet ठीक? और name box में क्या लिखा है? I2 तो मतलब name box दरस आएगा कि वो cell का क्या नाम है और input line दरस आएगा कि उस cell में आपने क्या लिखा है? ठीक है बच्चो? कोई दिक्कत? बाइ डिफॉल्ट ठीक है? अब बाइ डिफॉल्ट यह क्या है यह इसको भी लिखना पड़ेगा ठीक है? बाइ डिफॉल्ट फॉन्ट नेम एज लिब्रेशन सैंस ठीक है देखें यहां पर क्या है फॉन्ट का नाम? लिब्रेशन सैंस है यह बाइ डिफॉल्ट मिलेगा आपको ठीक है? आपको इसके लिए apply कुछ ने करना जैसे ही आप open करेंगी या करेंगे लिब्रे आफिस कैल को तो वैसे ही आपको क्या मिल जाएगा font का नाम मिल जाएगा लिब्रेशन सेंस ठीक है बच्चो ठीक यहां तक कोई दिक्कत किसी को by default font sizes 10pt ठीक है by default जो font की size होगी वो क्या होगी 10 point होगी वो यहां पहे देखिए ठीक maximum कितनी है इसकी 96 और minimum 6 है ठीक है maximum 96, minimum 6 ठीक है यह आपका by default 10pt का रहेगा maximum 96 और minimum 6 font का नाम रहेगा लिब्रेशन सेंस, cell का combination है row and column का a1, b20, z4, calc में सारे cell के नाम होते हैं, दो box होता है toolbar के नीचे एक होता है name box, दूसरा होता है input line, document का नाम होता है untitled ठीक है और default 11 menu होता है library office calc में ठीक है, zoom percentage 100 होता है maximum 400, minimum 20, column change horizontal but divided by vertical line जैसे ये column है L का M, M का N, तो कैसे बदल रहा है ये आपका, ये आपका बदल रहा है horizontal ठीक है पर divide हो रहा है vertical line से ठीक है, row change vertically but divided by horizontal line जैसे 1, 2, 3, 4 and denoted by numbers, denoted by alphabet ठीक है तो ये आपका row हो गया, ये बदल रहा है उपर से नीचे पर divide हो रहा है ये ऐसे vertical line से ठीक है ये डिवाइड हो रहा है horizontal line से, अगला क्या है, cell is a intersection of row and column row and column जहाँ एक दूसरे को काटते हैं, वही चार कोना मिला के क्या बन जाता है, आपका cell बन जाता है ठीक है, sheet क्या होती है, collection of cell होती है, working area, library of scale की क्या जानते हैं हम लोग किस नाम से, sheet के नाम से, ठीक है बच्चो, यहाँ तक clear है सबको, यहाँ तक कोई दिक्कत, चलिए ठीक है, जब यहाँ तक चीजे clear है, तो आज के लिए इतना ही रखेंगे, अगली class में हम लोग देखे कैसे इसमे data भरेंगे, कैसे इसमे formula लगेंगे, और कैसे हम लोग इस पर आगे काम करेंगे, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही था, आप लोग के लिए इतनी theory लिख दी गई थी, आप लोग इसको देख लिजिए, पढ़ लिजिए, कोई doubt हो तो आप लोग पूस सकते हैं, आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद हमाई साथ जुड़े रहने के लिए,